जी Hello Guys, जब आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर आप लिखते हैं video editing app, तब आपके मोबाइल स्क्रीन पर जो है बहुत सारे video editing app आपको देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एक youtuber हैं और आपने हाल ही में अपने एक YouTube channel create किया है और आपने video को एडिट करने के लिए एक प्रोफेशनल app की तलाश में है, एक फ्री app की तलाश में है, तो ये video आपके लिए ज़रूर इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल साबित होने वाली है। Hello Guys, welcome है आप सभी का मेरे चैनल tech strez पर। तो दोस्तों की जैसे मैंने कि कहा कि अगर आप एक नए youtuber हैं और video शूट करने के लिए यानी video editing के app तलाश कर रहे हैं, तो मैं आपको इस video में इस app के बारे में बताने वाला हूं जिसके मदद से आप अपने video को एक प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं एडिट करके। आपने देखा होगा काफ़ी बड़े youtuber जो है video editing app करते हैं, जो है वो उनको जो है app परचेस करना पड़ता है, but as a fresher YouTuber आपको जो है बिना कोई पैसे दिए हुए, बिना कोई पेमेंट किए हुए आप उस app का फ्री में यूज़ कर सकते हैं, वो भी without watermark. और उस app में जो है फ्रेंड्स आपको हर तरीके का टूल्स, हर तरीके का गाइड जो है देखने को मिलेगा। मैं जो app के बताने बारे में बताने वाला हूँ उस app का मैं भी काफ़ी दिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं जो है नए youtuber को गाइड भी करता हूँ, वो भी इसका इस्तेमाल किया करें। इस्तेमाल करने के बाद आपको video edit video edit करने में काफ़ी आसान होगा। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी का video मैं शुरू करता हूँ। तो video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, video को आप पूरा देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए गाइस, video शुरू किया जाए। जी गाइस, मैं जिस App के बारे में बताने वाला हूं उसको आपको डाउनलोड करने के लिए अपने मोबाइल के जो है प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा। यहाँ पर आपको video video edit app नहीं लिखना है, यहाँ पर जो प्ले स्टोर में लिखना है उस App का नाम है Vlogit। काफ़ी youtuber जानते भी होंगे, बट अगर नहीं जानते तो ये App एक नंबर app है video edit करने के लिए। इसमें हर चीज़ का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। Vlogit app का नाम है, इसका मैं जो है दे दूंगा डिस्क्रिप्शन का लिंक डिस्क्रिप्शन में। App का आइकन देख लें, इस तरह का आइकन मिल जाता है। ये तीस एम बी का app है, काफ़ी छोटा app है, एक मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड किया हुआ है। तब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है अपने फ़ोन पर, video मैं इसी से एडिट करता हूँ। तो डाउनलोड किया हुआ अभी मैं ओपन करके इसके सेटिंग के बारे में बता देता हूँ, आप देख सकते हो। अभी मैं ओपन किया, ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस खुलता है। आपको जस्ट रजिस्टर करने के लिए बोलेगा, ईमेल से आप रजिस्टर कर लेंगे। यहाँ मेरे हर सारे वीडियोस मैंने इसी से एडिट किया है। तो यहाँ पर जब App को ओपन करते हैं, यहाँ दो ऑप्शन मिल जाता है, एक फ्रॉम कैमरा, एक फ्रॉम लाइब्रेरी। जब आप video शूट कर लेते हैं कैमरे से, यहाँ फ्रॉम लाइब्रेरी में जाके आप जो video आपने बनाया है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। एज फॉर एग्जाम्पल सपोज मैं एक video चूज कर लेता हूँ, video में चूज कर लेता हूँ आपको बताने के लिए। यहाँ पर जी सपोज कि मैं ये वाला एक video मैंने चूज़ किया है, अभी आपका जो video आपने जो चूज़ किया है इस तरीके से आपके मोबाइल स्क्रीन पर इसमें ऐप आ जाएगा। ठीक है गाइज, अब नीचे देखिए गाइज, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, बहुत सारे। आपको मैं एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहले इस तरह से यहाँ आपका video प्ले होता है जी, देखिए इसके हाई, इसका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा रहता है गाइज, देख सकते हैं काफ़ी प्रोफेशनल लग रहा है। ठीक है, अभी एडिट करने का मैं ऑप्शन बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको मिल जाता है टेक्स्ट का ऑप्शन, सॉरी जी यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप सपोज video स्टार्टिंग करना है, यहाँ पर आप एक टेक्स्ट लिखते हैं। सपोज मेरा चैनल का जो नाम है यहाँ पर tech strez, आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैं जस्ट बता रहा हूँ। यहाँ पर इस तरह का आप चूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिल जाता है, ये आपका बॉर्डर है, ये यहाँ पर बैकग्राउंड मिल जाती है, यहाँ पर फॉन्ट मिल जाता है टेक्स्ट का। ठीक है गाइज, इस तरह से जो आप इसके फ़ायदे उठा सकते हैं। ये टेक्स्ट का फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मतलब ये इंट्रो टाइप की है। ठीक है, ये कुछ सेकंड के लिए आता है इस तरीके से। मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, इसको आप जो है साइज बड़ा छोटा यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर सपोज मैंने साइड में लगा दिया, अभी video मेरा प्ले होगा यहाँ से, देख सकते हैं, देखिए काफ़ी अच्छा ये लगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन के बारे में अगर बात करूँ, यहाँ पर आपको स्टिकर मिल जाते हैं, यहाँ पर आप जो है स्टिकर लगा सकते हैं इस तरह के से, इमोजी वगैरह आप लगा सकते हैं। यहाँ पर ऑडियो जो कि video शूट करने के लिए, video रिकॉर्ड करने काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर आपको म्यूज़िक मिल जाते हैं गाइज, म्यूज़िक इसमें Vlogit का एक अपना म्यूज़िक है, इसमें सारे आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। आपको जो पसंद है अपने video में यूज़ कीजिए, वो भी विदाउट कॉपीराइट, आपको कोई कॉपीराइट नहीं मिलेगी। यहाँ पर इफेक्ट है, इसमें इफेक्ट आपको मिल जाते हैं। ठीक है, आपको अलग से डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा, इसमें सारे कुछ इफेक्ट आपको video बैकग्राउंड में जो नॉइज़ लगती है सारा कुछ मिल जाता है। मैं प्ले करके बता देता हूँ। यहाँ पर in device, in device means आप जो अपने मोबाइल से डाउनलोड करना चाहते हैं वॉइस या बैकग्राउंड म्यूजिक इन डिवाइस में कर सकते हैं। ठीक है गाइज, अब यहाँ पर आपको मैं बताऊँ अगर पीपी मतलब लेयर, यहाँ पर आप जो है गाइज भी अपने video स्क्रीन पर जो है आप फोटो भी ऐड कर सकते हैं, यानी आप अपने चैनल का लोगो भी ऐड कर सकते हैं। सपोज ये मैंने जो है यहाँ पर इस तरह का आप अपने video में आप फोटो भी ऐड कर सकते हैं। सपोज देख सकते हैं यहाँ पर video चल रहा है और ये आपका जो है ऐसा video आप जो है फोटो बड़ा वगैरह कर सकते हैं, ये आपका video प्ले हो रहा है। और सबसे खास बात है इसकी कि आप जो है फोटो के साथ आप इसमें जो है video लेयर भी लगा सकते हैं गाइज। video लेयर की अगर बात करें, सपोज मैं ये वाला कोई भी एक video लेयर ले लेता हूँ यहाँ से, हाँ इसका एक ले लेता हूँ। ठीक है गाइज, ये मेरा अब जो यहाँ पर क्या होगा, अब मेरा जो है गाइज दो video सेम स्क्रीन पर चलेंगे, देख सकते हैं आप यहाँ पर मोबाइल मोबाइल स्क्रीन को रिकॉर्ड करके भी इस video में प्ले कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा और यूजफुल रहता है ये एडिट ऑप्शन हर यूट्यूबर के लिए, ठीक है। ये मैंने बता दिया गाइस। अभी आपको क्या करना है, यहाँ ट्रांजेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। सपोज मैंने कोई दूसरा video आपने ऐड किया इस तरह से, ठीक है, दूसरा video आपने ऐड किया तो यहाँ ट्रांजेक्शन में आप जाएंगे, इस तरह का आप देख सकते हैं। ये ये आपने काफ़ी सारे यूट्यूबर को ऐसा ट्रांजेक्शन कर किए हुए देखा होगा, तो यहाँ पर बहुत सारे मिल जाते हैं आपको, देख सकते हैं। तो इस तरह से आप जो इसको कर सकते हैं। अभी और भी बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ पर आपको स्पीड जो है बढ़ा घटा सकते हैं। यहाँ पर फिल्टर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, इस तरह के आपको फिल्टर देखने को मिल जाते हैं, आप अपने अनुसार का यहाँ लगा सकते हैं। यहाँ पर एडजस्टमेंट, ब्राइटनेस लेवल बढ़ाने घटाने के, और मेन ऑप्शन जो एडिट क्रॉप का है, यहाँ पर आपको बता दूँ, यहाँ पर जब video में क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ पर आप गाइस ट्रिम कर सकते हैं, video को आप काट सकते हैं, ट्रिम बड़ा छोटा यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ पर स्प्लिट कर सकते हैं इस वाले ऑप्शन में जाकर, स्नैपशॉट यानी अपने video का स्नैपशॉट ले सकते हैं, ठीक है गाइस, ये भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर अपने video को क्रॉप क्रॉप कर सकते हैं, यानी video को इस तरह से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, आप साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं। यहाँ पर आप video को अगर रोटेट करना रहा तो इस तरह से रोटेट होता है। इस video का डुप्लीकेट बना सकते हैं, वॉल्यूम बढ़ाना रहा तो यहाँ से वॉल्यूम आपका हाई लो होता रहेगा। तो ये सारे फीचर्स आपको मैंने बता दिया। अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो आपको यूज़ करते करते आप भी सीख जाएंगे इसके टूल्स एंड फीचर्स के बारे में। तो एज अ यूट्यूबर, अगर आप नए यूट्यूबर हैं और आप without watermark app के तलाश में हैं जो कि video editing के लिए है, तो आपको मैं गाइड करूंगा गाइस, इसी App को आप डाउनलोड करें। काफ़ी छोटा App है, काफ़ी ईजी काफ़ी ईजी टू यूज़ है, आराम से आप डाउनलोड और एडिट कर सकते हैं। ये जो है App है आपको प्रोफेशनल video edit करके देगा, ठीक है गाइस। इस App का नाम Vlogit है, इस App का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, यहाँ से डाउनलोड कर लें। आप मुझे बताएं गाइस video कैसी लगी और लाइक कर दें, video अच्छी लगी है तो कमेंट करें और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस तरह की वीडियोज़ आपको रोज़ाना मिलते रहेगी। मिलता हूँ गाइस आपको नेक्स्ट video में।